नमस्कार दोस्तों हमारी इस गार्डिंग चिनल पे मैं चिंतन आपका स्वागत करता हूँ आपने मेरे पिछले वीडियो जरूर देखे होंगे और उससे आप सभी मित्रों को हमारी और और्गेनिक सबजी और फलूगानी की मोहिम के बारे में पता चल गया होगा और आप सभी हमारे फेस्बुक पे ट्वीटर और इंस्टाग्राम से भी जूड़ चुके होंगे उसके लिए भी आपका धन्यवाद दोस्तो आज मैं आपको सहतुल यानि की मलबेरी को सहतुल की डाली के कटे भाग की मदद से कैसे उगाते है वो बताने जा रहा हूँ तो दोस्तो चलिए अब हम सरू करते हैं और जानते हैं की मलबेरी को डाली में से कैसे उगाते है दोस्तों सबसे पहले आप जहां भी मलबेरी को उगाना चाहते हैं उस जगह को तयार कर ले जगह को तयार करने के लिए कुछ चीजे जानना आवश्यक है जैसे कि उस जगह में पोशक तत्व आवश्यक प्रमाण में हो जमीन में आवश्यक भेज हो और जमीन मद्यम नर्म हो तो एसी जमीन तयार करने के लिए इसके लिए हमें सबसे पहले जमीन को अच्छे से खोद लेना है खोदने के बाद हमें इस जमीन में औरगेनिक खाद को अच्छी तरह मिला लेना है खाज को मिलाने के बाद हमें इस जमीन में अच्छे से प्रमान में पानी देना है और एक दिन के लिए इस जमीन को ऐसे ही छोड़ देना है दूसरे दिन इस जमीन की मिट्टी को हमें बारिक कर लेना है जिससे इसके बड़े बड़े टुकडे है वो एक समान हो जाए जिसमें हमें वापस पानी डालना है और फिर से दो दिन बाद पानी डालना है यह प्रक्रिया में दस दिनों तक करने जिससे क्या होगा कि हमने जो खाद डाली है वो जमिन की मिट्टी के साथ एक रस्प होके मिल जाए और उसके पोशक चत्व मिट्टी में आ जाए अब दस दिनों के बाद हमें सबसे पहले एक चाकू लेना है जिसकी धार तेज हो फिर हमारे बागीचे या घर के आसपांस कहीं भी मलबेरी का पेड़ हो उसकी एक से डेड़ सेंटिमीटर मोटी डाली को चाकू या कोई काटने के ओज़ार से काट लेना है डाली को काटने के बाद यहां आप देख सकते हैं वैसे आपको उस डाली के ऊपर से सभी पत्ते निकाल देना है पत्ते निकालने के बाद आपको डाली कुछ इस तरह दिखेगी तो आपको डाली के हिस्से में से डेड़ फिट लंबा टुकड़ा काटना है जैसी कि मैं आपको यहां बता रहा हूँ अब यहां आप देख सकते हैं कि इस डाली के टुकड़े के मध्य भाग में तिन अलग-अलग रंकी गोलाई दिख रही है तो हमें इन तिनों गोलाईयों के हिस्से आए इस तरह से एक से डेड़ इच लंबा तिर्चा कटाव करना है निचले छोर को चाकू की मदद से समानतर कर लेना है अब हमने जो तिर्चा कटाव लगाया है उसके एक इच उपर डंडी की गोलाई में उपर के छिलके को वीडियो में बताया है उस तरह कटाव लगाना है जिससे सिर्फ उपर के छिलके की गहरायता की कटाव लगए इसके बाद आपको इस तरह से छिलके को छुरी या चाकू की मदद से निकाल लेना है दोस्तो ध्यान रहे कि छुरी और चाकू तेज हो बस हमारी कटिंग जमीन में लगाने के लिए तयार हो गई है हमें एसी दो से तीन कटिंग तयार करने हैं क्योंकि कभी कभी कोई कटिंग गलती से हिल जाए या कोई दूसरी वज़त से नई पोदे के रुप में नहीं बढ़ पाती है अब हमें इस कटिंग को जमीन में इस वीडियो में बताए तरीके से धसा देना है और आज पास में थोड़ा दबाव डालके जमीन को दबा लेना है और उसे पानी देना है यहां हमारी रुपाई की प्रक्रिया पूरी होती है अब हमें इस कटिंग को दो से तीन दिनों के अंतर पर पानी देते रहना है और ध्यान रखना है कि कोई इस कटिंग को हिला न दे आपको बीस से तीस दिनों के बाद इस कटिंग के उपर हलके हलके अंकूर दिखेंगे और तकरीबन डेड़ से दो महिने में आपका पोदा आपको बढ़ता हुआ दिखेंगे आपका यह पोदा एक साल के बाद आपको सरुआती फल देने लगेगा और आखिर में मैं आपको एक ही चीज़ कहना चाहूंगा हमारी इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करा हमारा यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद